नमस्कार MNS News Life में आप सब दाश्यकों का स्वागत है कॉंग्रेस नेता अधी रंजे चौधरी ने पीम मोधी की तुलना गंदी नाली से की फिर आक्षेस बताया कॉंग्रेस नेता ने इंदीरा गंदी और पीम मोधी की तुलना के संधर्व में कहा की कहा मागंगा और कहा गंदी नाली अधी रंजेन के इस वायान की बाद हंगामा शुरू हो गया अब भामक विग्यापन देने पर लगेगा जुर्माना भामक विग्यापन और सुरक्षा मामलों को लेकर सरकार सकतर अज़र आ रही है सोमबर्वों कैबिनेट की बैटक हुई जिसमें आर्थिक मामलों और सुरक्षा मामलों को लेकर कई अहम फैसले दिये गए विदेश मंदरी S.J. शंकर भाशपा में हुई शामिल विदेश सचीव से विदेश मंदरी तक का सफरते करने वाले सुप्रमन्यम जैशंकर भाशपा में शामिल हो गए उनका भाशपा में शामिल होना अपचारिक मात्र था इस ट्वीट को लेकर मुश्किल में फसे रहूल गांदी भारतिय सेना के डॉक्स वाट की योग करते एक तस्वी शोशल मेडिया पर शेर करने पर मुंबई के एक वकिल अटल भिहारी दुबे ने राहूल गांदी के खिला शिकाय दर्ज कर आई है MNS News Live की खबरे देखने के लिए आज ही Play Store से MNS Indie App डाउनलोड कीजे और इस टैनल को सब्सक्राइब कीजे धन्यवाद